हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आज कुछ मीठा हो जाए। अभी तो आम का भी सीज़न चल रहा है, क्यों ना इस गर्मी में आम की तरह तरह की रेसिपी बनाएँ जो कि खाने में भी टेस्टी हो और साथ में हेल्दी भी हो और कुछ ही मिनटों में भी बनके तैयार हो जाए, बिना झंझट के, बिना ओवन के। चलिए फटाफट बनाते हैं। आप देखते ही रह जाएँगे फ्रेंड्स कि आम की इतनी टेस्टी रेसिपी भी बन सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम सब का अपना चैनल recipe Room में स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम दो आम ले लिए हैं और अच्छे से इसको धो के साफ कर लिए हैं और इसको ऐसे ही हम टुकड़ों में काट लेंगे। आपको जैसे भी काटना हो वैसे आप काट लीजिए, ऐसे ही अच्छे से कट जाएगा। इस तरह से आप काटेंगे ना तो सारे आम जो है ना इसका अच्छे से निकल जाएगा और जो बीच का गुठली है उसको हम साइड कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, सबसे ज़रूरी बात, वीडियो जब आप देखते हैं फ्रेंड्स फुल वॉच किया कीजिए, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए फ्रेंड्स। आप लोग वीडियो पूरा नहीं देखते हैं। और हाँ, साथ में हमारी मेहनत के लिए लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले दो आम को हम अच्छे से काट के मिक्सी में पीस लिए हैं और उस इसको जो है ना फ्रेंड्स बहुत बारीक पीसना है, मतलब अच्छे से एक दो मिनट तक चलाते जाना है। ऐसे ही आपको पीस लेना है, रेशा वाला आम नहीं होना चाहिए। और इसको हम एक कढ़ाई में थोड़ी देर एक दो मिनट के लिए पहले पका लेंगे। तेल उल कुछ नहीं डालना है, सिर्फ आम डाल देना है और गैस को ऑन कर देना है। एक से डेढ़ मिनट तक पकाएँगे इसको। इधर हमारा मैंगो पक रहा है, गैस को हम कम कर देंगे और एक बाउल में हम तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लेंगे और एक कप दूध ले लेंगे। गरम दूध नहीं लेना है, नॉर्मल ठंडा किया हुआ दूध ले लेंगे और अच्छे से घोल के इसको एक साइड में हम रख लेंगे। और एक कटोरे में हम तेल या घी थोड़ा सा इसे ग्रीस कर देंगे और एक साइड में इसको भी रख लेंगे। देखिए ये जो आम हम रखे थे ना गैस पे, ये अच्छे से उबल गया है। अब इसमें हम कस्टर्ड पाउडर जो घोले थे दूध के साथ उसको डाल देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हमें इसे चलाते जाना है। और हाँ, एक बात का ध्यान रखना है, गैस को आपको तेज़ नहीं करना है। तेज़ करेंगी तो ये अंदर से गांठें पड़ जाएँगे और जलने का डर रहेगा। तो गैस को कम ही रखना है और धीरे-धीरे आपको डालते जाना है, चलाते जाना है, बहुत फास्ट चलाना है, नहीं तो ये गांठें पड़ने का डर रहेगा। देखिए अब हमारा ये बहुत अच्छे से उबल गया है। ये अभी थोड़ा और लगेगा इसमें, जब ये अच्छे से पक जाएगा ना फ्रेंड्स, तो ऐसे जब गिराएँगे तो बहुत अच्छे से गिर जाएगा ये। तो समझिए ये हमारा रेडी हो गया है। गैस को कम कर देंगे।
थोड़ा सा नींबू डाल देंगे और फिर जब नींबू डाल देंगे तो गैस को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद इसको ठंडा नहीं होने देना है कढ़ाई में। इसको हम एक कटोरे में निकाल लेंगे। आपको जिस भी चीज़ में डेकोरेट करना है आप उसमें डाल लीजिए। हम इसी में दो कटोरे, तीन कटोरे में डाल देंगे, जितना भी होगा आप देखते हैं दो में जाता है या तीन में। ऐसे ही इसको डाल देंगे और इसको हम पहले नॉर्मल टेम्परेचर पे कुछ देर के लिए छोड़ दिए। एक से डेढ़ घंटा के लिए नॉर्मल टेम्परेचर पे रखे हैं और फिर इसके बाद हम फ्रिज में रख दिए इसको। दो से तीन घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में डाल दिए। देखिए कितने अच्छे से हमारा ये mangopudding बनके तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, आप ज़रूर इसे ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट रेसिपी बनी है। जब आप मैंगो का इसे बना के खाएँगे ना, बच्चे भी बहुत खुश हो जाएँगे, बोलेंगे हाँ बहुत अच्छी रेसिपी है। मैंगो तो खाते ही हैं बच्चे, मैंगो शेक पीते रहते हैं, इसीलिए इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। मिक्सी में पीसते समय फ्रेंड्स दो आम डाले थे और एक कप चीनी डाले थे और एक कप दूध डाल देना है। गरम दूध नहीं डालना है, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध डाल देना है। चीनी आप जब डालेंगी फ्रेंड्स, यदि लगेगा ये आम थोड़ा ज़्यादा खट्टा है तो दो तीन चम्मच और आप बढ़ा दीजिएगा। ये आम हमारा ठीक था, इसीलिए हम इसमें एक कप ही डाले हैं। फिर आपको पीस लेना है। और देखिए हमारा ये कितने अच्छे से जम के एकदम तैयार हो गया, बहुत सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स। थोड़ा सा हम इसमें गुलाब की पंखुड़ी डाल देंगे और थोड़ा सा डेकोरेट के लिए आम का पीस डाल देंगे। देखिए कितने अच्छे से एकदम बन के रेडी है, एकदम परफेक्ट बना है फ्रेंड्स। इस गर्मी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इस रेसिपी को कब बना रहे हैं फ्रेंड्स, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय।